नमस्कार दोस्तों, अभी अभी की सबसे बड़ी खबर अयोध्या में बन रहे श्री भव्य राम मंदिर को लेकर आ रही है। और जैसे जैसे राम मंदिर की प्राण प्रतिष्ठा की तारीख नज़दीक आ रही है दोस्तों, लोग विवादित बयान देते देने से भी नहीं थम रहे हैं। अलग अलग लोग दोस्तों अलग अलग बयान दे रहे हैं। दोस्तों अभी हाल ही में इंडिया यूनाइटेड डेमोक्रेटिक फ्रंट यानी कि ए आई यू डी एफ के प्रमुख बदरुद्दीन अजमल ने मुसलमानों से राम मंदिर अभिषेक के दौरान 20 तारीख से लेकर 25 जनवरी के बीच यात्रा नहीं करने का आग्रह किया है। असम के बागेबोर के कदमतला में एक मदरसे के शिलान्यास समारोह में बोलते हुए अजमल ने यह विवादित बयान दिया है। उन्होंने मदरसे के कार्यक्रम में शामिल मुस्लिम भीड़ के सामने कहा कि बीजेपी मुसलमानों की सबसे बड़ी दुश्मन है, इसलिए मुस्लिम समुदाय के लिए बेहतर है कि वे किसी भी तरह के कार्यक्रम से दूर रहें। और दोस्तों आप सभी को पता है अयोध्या में बन रहा जो श्री राम मंदिर है उसका जो प्राण प्रतिष्ठा है 22 जनवरी 2024 को होनी है, लेकिन बदरुद्दीन ने बयान दिया है कि 20 से 25 जनवरी तक ना तो ट्रेन में ना बस कार आदि में कोई भी यात्रा की योजना बिल्कुल न बनाए। जब भगवान राम की मूर्ति गर्भगृह में रखी जाएगी। ए आई यू डी एफ प्रमुख ने आगे कहा कि मुसलमान इस देश में बहुत लंबे समय से पीड़ित है। समारोह के दौरान अजमल ने कांग्रेस पर भी कटाक्ष करते हुए कहा कि यह सबसे पुरानी पार्टी थी जिसने एनआरसी डी वोटर प्रणाली शुरू की थी। कार्यक्रम में अजमल ने कहा, मुसलमान आमतौर पर वोट देने के बाद कांग्रेस द्वारा दिए गए लॉलीपॉप के बारे में भूल जाते हैं। तो दोस्तों जिस प्रकार से प्राण प्रतिष्ठा की जो तारीखें हैं नज़दीक आ रही है, उसी प्रकार से दोस्तों अलग-अलग पक्ष और विपक्ष के जो लोग हैं लगातार विवादित कमेंट कर रहे हैं। अभी हाल ही में जो बिहार के डिप्टी सीएम हैं उनके द्वारा भी दोस्तों एक कमेंट किया गया था, एक बयान दिया गया था कि जब पैर में चोट लगेगी तो मंदिर में जाएंगी या अस्पताल में जाएंगी। दोस्तों भव्य श्री राम मंदिर बन रहा है अयोध्या में। दोस्तों आप इससे खुश हैं या नहीं, कमेंट बॉक्स में अपनी राय बताना। पहली बार चैनल से जुड़ रहे हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद साथियों, जय हिंद।